नमस्कार, Asia News India में आपका स्वागत है। मैं प्रिया आपके साथ।
इजराइल हमास युद्ध के बीच भारत में कई लोग फिलिस्तीन का सपोर्ट कर रहे हैं। समर्थन करने वालों में एक एआईएमआईएम चीफ असदुद्दीन ओवैसी भी हैं। ओवैसी ने कहा, इजराइल गाजा में जो कर रहा है वह नरसंहार है। पीएम मोदी को यह युद्ध रुकवाने के लिए प्रयास करने चाहिए। जी ट्वेंटी के प्रमुख के तौर पर भारत के प्रधानमंत्री की अतिरिक्त जिम्मेदारी है कि वह युद्ध विराम करवाए, वहां एक ह्यूमन कॉरिडोर खुलवाए ताकि फिलिस्तीनियों को राहत मिल सके और उनकी जान बचाई जा सके। ओवैसी ने ये बातें पार्टी ऑफिस में फिलिस्तीन में इजराइल के अत्याचारों के विरोध में आयोजित एक सार्वजनिक बैठक को संबोधित करते हुए कही। इसमें भारी संख्या में लोग इकट्ठा हुए। इस दौरान ओवैसी ने फिलिस्तीन जिंदाबाद के नारे भी लगाए। ओवैसी की सार्वजनिक बैठक में कई प्रस्ताव पारित किए गए, जिनमें उन्होंने फिलिस्तीन का समर्थन किया और इजराइल द्वारा उनकी जमीन पर कब्जा करने का विरोध किया। एक अन्य प्रस्ताव में कहा गया कि इजराइल को उन्नीस सौ बानवे और तिरानवे के ओस्लो समझौते का सम्मान करने के अलावा अंतर्राष्ट्रीय कानून और संयुक्त राष्ट्र के प्रस्तावों का पालन करना चाहिए। प्रस्ताव में कहा गया है कि इजराइल को गाजा पट्टी, वेस्ट बैंक, यरूशलेम और उन्नीस सौ सड़सठ में अपने कब्जे से पहले के सभी क्षेत्रों पर अपना कब्जा खत्म करना होगा। इजराइल को अब तक एक स्वतंत्र और संप्रभु फिलिस्तीनी राज्य के गठन को नहीं रोकना चाहिए।
इसी के साथ बने रहिए Asia News India के साथ। धन्यवाद।